Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर नंबर एट की शुरुआत की है, जिसका नाम है algebraic expression operations on them. आज हम इसका Lecture नंबर फोर देखने वाले दोस्तों। जैसे कि आपको पता है एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है एंड इसके ऊपर हमने टोटल तीन Lecture अभी तक कवर किया है। आज हम लोग का चौथा Lecture है और आज जो हम लोग को टॉपिक की शुरुआत करनी है दोस्तों, आप देख सकते हो मैंने बोर्ड पे लिख रखा है, जिसका नाम है सब्ट्रैक्शन ऑफ Algebraic Expression. ठीक है दोस्तों, तो नॉर्मली आप जब भी सब्ट्रैक्शन के बारे में सोचते हो तो इसका मतलब क्या होता है कि हमें जो Algebraic Expression जो हमने इस चैप्टर में पढ़े हैं उसको हमने हम लोग को सब्ट्रैक्शन करना है, यानी कि माइनस करना सीखना है। इसके पहले जो हमारे लेक्चर्स हुए थे, Lecture नंबर टू एंड थ्री की अगर हम बात करेंगे तो उसमें हमने सीखा था कि कैसे हम लोग कोई भी Algebraic Expression को ऐड कर सकते हैं। ठीक है, देखा था, सिंप्लीफाई करना सीखा था। तो यहाँ पे भी सेम हम लोग को आज के दिन में आपको सबसे पहले मैं बताऊंगा, एक एक एग्जाम्पल बताऊंगा कि आ, हम कैसे Algebraic Expression को सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। दो मेथड है अगेन, जैसे हमने एडिशन में देखा था, there are two methods, that is horizontal arrangement and vertical arrangement method. ये दोनों मेथड आपको बताऊंगा एक एक बार सॉल्व करके, फिर सीधा सीधा हम आज के दिन ही आपको प्रैक्टिस सेट नंबर थर्टी फोर भी करा देंगे। इसमें दो से तीन एग्जाम्पल आपको करा दूंगा, सो that आप remaining examples as a homework कर सको। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरुआत करते हैं आज के Lecture video की। बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, एंड तक जरूर से देखना। ओके, तो सबसे पहले आप बात देख पा रहे हो यहाँ पे सब्ट्रैक्शन ऑफ Algebraic Expression है। जैसे मैंने बोला there are two method to solve any kind of subtraction of Algebraic Expression. तो सबसे पहले एक नॉर्मल मेथड आपको बता दूं। अगर लेट सपोज आपके मन में आता है कि अभी हम लोग को Algebraic Expression ले लेते, तो मैं समझ लो एक ले लेता हूं nine x minus five x. अगर मैंने एक Algebraic Expression इस तरह लिख दिया कि ये मेरा एक मोनोमियल है नाइन एक्स और एक मेरा मोनोमियल है फाइव एक्स, ठीक है, तो नाइन एक्स और फाइव एक्स मेरे दो मोनोमियल है, इसको मुझे क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, यानी कि माइनस करना है। तो सिंपल सी बात है, इसको कैसे सॉल्व करना होता है हमें, बहुत सिंपल है। आपको क्या करना होता है, जैसे हमने ऐड किया था वैसे ही सेम सब्ट्रैक्शन में भी आपको सबसे पहले नंबर को लेना पड़ता है सामने। यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे फाइव है, एक साथ ब्रैकेट में लिख दो, that is nine minus five and variable क्या है दोनों के पास एक्स है, that is common हो जाएगा एक्स। तो नाइन माइनस फाइव कितना होता है फोर, एंड ये एक्स लगा दो, that is the answer कि nine x minus five x is the four x. तो ये आपको आंसर मिल जाता है, करेक्ट है दोस्तों। तो ये बहुत सिंपल तरीका होता है कि हम लोग को कोई भी मोनोमियल अगर दिया है तो हम लोग इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन अगर बायनोमियल दिया या फिर ट्राइनोमियल दिया है, करेक्ट है ना, दो से तीन टर्म्स जब होते हैं उसके अंदर, तो हम लोग को किस प्रकार सॉल्व करना है वो आपको यहाँ पे बताएंगे। तो इसको भी सॉल्व करने के लिए दो मेथड है, तो दोनों मेथड आपको बारी बारी से बता देता हूँ, that is horizontal arrangement and vertical arrangement method. ठीक है, तो सबसे पहले मैं पार्टीशन कर लेता हूं यहां पे आप लोग के लिए, ताकि मैं दोनों मेथड आपके लिए बता सकूं। ठीक है, सबसे पहला जो मेथड है यहां पे अगर मैं आपको बताऊं, जो कि है आपका हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट मेथड। ठीक है, इसको लिख रहा हूं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल, ठीक है, हॉरिजॉन्टल मेथड है। यहाँ पे मैं कराऊंगा आपको वर्टिकल मेथड। जिस प्रकार हमने एडिशन के लिए किया था सेम वही चीज है, कुछ भी इसमें नया नहीं है फ्रेंड्स, आप ध्यान से देखोगे तो आपको समझ जाएगा। तो एक हमारा एक्सप्रेशन दिया हुआ है that is sixteen x plus twenty three y plus twelve z. ठीक है ना, सिक्सटीन एक्स यहाँ पे मैं लिख के दिखा दूंगा, sixteen x plus twelve y plus sixteen x plus twenty three y, sorry, ठीक है ना, मैंने यहाँ पे मिसप्रिंट लिख दिया, Twenty three y, sixteen x plus twenty three y, आप अपने टेक्स्ट बुक में देख सकते हो, आपको मिल जाएगा, ठीक है, प्लस ट्वेल्व जेड, ठीक है, प्लस ट्वेल्व जेड। ये मेरा पहला एक्सप्रेशन है, इसको मुझे प्लस करना है, सॉरी हम लोग का सब्ट्रैक्शन चल रहा है ना, तो माइनस करना है। किसके साथ माइनस करना है, जो दूसरा हमारा एक्सप्रेशन है nine x minus twenty seven y, nine x minus twenty seven y and fourteen z plus fourteen z, ठीक है, ये हमारा एक एक्सप्रेशन है, इसको हम लोग को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आप हॉरिजॉन्टल मेथड जब भी आप देखते हो तो आप किस तरह इसको सॉल्व करोगे, आपको क्या करना है, सबसे पहले आप देखोगे यहाँ पे जो कि आपको दिख रहा है यहाँ पे एक्स वाई जेड, यहाँ पे एक्स वाई जेड। तो सबसे पहले ये जो दूसरा वाला है उसका ब्रैकेट को ओपन करना होता है, तो इसको एक साथ लिखना पड़ेगा। कैसे लिखेंगे एक साथ, ये आप देखोगे तो ये हो जाएगा सिक्सटीन एक्स, ये हो जाएगा प्लस ट्वेंटी थ्री वाई, ठीक है, ट्वेंटी थ्री वाई हो गया प्लस ट्वेल्व जेड हो गया। ये मैंने पहला वाला सेम लिख दिया। अब ये माइनस की वजह से ये सभी के साइन जो है चेंज हो जाते हैं। We know that हमने ये पहले भी पढ़ा हुआ है कि अगर बाहर साइन है ब्रैकेट के तो अंदर के ब्रैकेट ओपन करने के बाद साइन चेंज हो जाते हैं। तो ये माइनस नाइन एक्स हो गया, ठीक है, माइनस नाइन एक्स, ये माइनस ये माइनस मिलकर प्लस बना दिया तो प्लस ट्वेंटी सेवन वाई हो गया, एंड लास्ट में ये माइनस और ये प्लस मिलकर माइनस फोर्टीन जेड हो गया, करेक्ट है, ये हमने लिख दिया। अगेन अब आप देख सकते हो कि ये जो x x वाले हैं इसको एक साथ लिख दो, तो ये sixteen x minus nine x कितना हो जाएगा आपका, अब डायरेक्टली मैं करके दिखा रहा हूँ, आप एक स्टेप और बढ़ा सकते हो और एक्स वाले को एक साथ लिख सकते हो, लेकिन मैं डायरेक्टली आपको सॉल्व करके दिखा दूं तो ये sixteen x minus nine x कितना होता है, सिक्सटीन माइनस नाइन कितना होता है आपका, that is equal to seven x, तो ये सेवन एक्स हो गया, मतलब एक्स वाले का मैंने काम कर दिया। ट्वेंटी थ्री वाई है, इधर ट्वेंटी सेवन वाई है, तो ये ट्वेंटी थ्री प्लस वाई है, ये भी प्लस ट्वेंटी सेवन वाई, यानी दोनों ऐड हो जाएंगे, तो twenty three plus twenty seven is fifty, तो प्लस फिफ्टी वाई हो गया, करेक्ट है, और ये twelve z minus fourteen है, that is minus two z, तो ये आपका आंसर हो गया कि seven x plus fifty y minus two z is your answer. तो इस प्रकार हमने हॉरिजॉन्टल वे में सॉल्व कर लिया, जो कि हमने आपको एडिशन भी करके दिखाया था, ठीक है ना, आपने देखा होगा सेकंड एंड थर्ड लेक्चर। इसमें हम लोग ने क्या किया, बस आपको सीधा सीधा उसको अरेंज करना है और जो ऐड होता है वो ऐड कर सकते हैं, जो माइनस हो रहा है उसको माइनस करेंगे, तो यही हमारा मेथड है। ये तो हो गया सबसे पहला मेथड, यानी कि वर्टिकल मेथड, ठीक है ना, वर्टिकल मेथड आपको, सॉरी हॉरिजॉन्टल मेथड आपको समझ गया। अब हम बात कर लेते हैं वर्टिकल मेथड की। तो वर्टिकल मेथड में ये दोनों इक्वेशंस को एक के नीचे एक लिखना होता है, तो इसको भी हम आपके लिए दिखा देते हैं। तो क्या इक्वेशन है, सबसे पहले आप देखोगे तो sixteen x plus twenty three y plus twelve z, ये हमारा पहला इक्वेशन था, इसको हमने एक साथ लिख दिया। एंड दूसरा हम लोग को क्या करना है, नीचे वाला क्या है, that is second one nine x minus twenty seven y plus fourteen z, ये हमारा सेकंड इक्वेशन था। अब इसको हम लोग को सॉल्व करना है, तो हम लोग को करना क्या है, एक्चुअल में सब्ट्रैक्शन करना है, आपकी यहाँ पे माइनस हो जाएगा, करेक्ट है। अब यहाँ पे जो माइनस हो रहा है फ्रेंड्स, तो इसके वजह से ये माइनस की वजह से अंदर के साइन चेंज हो जाते हैं, हमने देखा भी है। तो ये माइनस तो होगा, लेकिन ये माइनस की वजह से ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे आप लिख सकते हो इस तरह से, ये माइनस था तो आप इस तरह से बड़ा वाला प्लस इधर लिख सकते हो, सो that इसको प्लस कर पाए। अब ये प्लस था तो इसके वजह से ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, करेक्ट है। अब ट्वेल्व माइनस फोर्टीन तो कितना हो जाएगा, ये माइनस टू जेड हो गया, अगेन ट्वेंटी थ्री और ये प्लस ट्वेंटी सेवन यानी कि फिफ्टी वाई हो जाएगा, करेक्ट है। And last but not the least sixteen minus nine कितना हो जाएगा, सेवन एक्स हो जाएगा। तो आप देखोगे यहाँ पे भी सेम चीज आ रहा है, that is seven x plus fifty y minus two z, और यहाँ पे भी seven x plus fifty y minus two z आ रहा है। इसका मतलब हम चाहे कोई भी मेथड से करें, हमारा जो आंसर है सेम आता है, जैसे हमने यहाँ पे एडिशन में भी सीखा था, that is addition and subtraction बोथ आर इक्वल, ठीक है। तो आप कर सकते हो ये वाला मेथड से। अब ये तो मैंने आपको एग्जांपल्स करा दिया कि कैसे हम लोग हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट मेथड कर सकते हैं, कैसे हम लोग वर्टिकल अरेंजमेंट मेथड से सब्ट्रैक्शन कर सकते हैं कोई भी Algebraic Expression से। अब मैं सीधा सीधा आपको लेके चलता हूं हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर 34 पे। तो उसका यहाँ पे टोटल बात करूं 5 एग्जाम्पल दिया है, तो आज मैं आपको एक से दो एग्जाम्पल करा दूंगा सो that आप लोग जो बचे हुए एग्जाम्पल है प्रैक्टिस कर पाओ, ठीक है। तो डायरेक्टली जंप करते हैं हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 34 पे। इसके लिए हम लोग को ये बोर्ड जो है रफ करना पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले हम लोग क्या कर देते हैं, हमारे बोर्ड को रफ कर देते हैं। लेट्स रफ दिस फास्ट, ठीक है। सीधा हम लोग हेडिंग डाल देंगे, प्रैक्टिस सेट नंबर 34 है हमारा, ठीक है। बहुत ही सिंपल एक टाइप का एग्जांपल है, आप देखोगे दोस्तों आपको पता ही होगा कि बहुत ही सिंपल टाइप का एग्जांपल है, क्योंकि एडिशन भी जब हम लोग पढ़ रहे थे तो बहुत ईजी लग रहा था। तो ये पूरा चैप्टर ही बहुत ईजी है, लेकिन आपको बस थोड़ा सा ध्यान लगाना पड़ता है कि कौन से वेरिएबल कौन से वेरिएबल से प्लस हो सकता है, ठीक है। तो वो बस एक ध्यान की चीजें देने की बात है, अदरवाइज बाकी जो चीजें हैं बहुत सिंपल है, जैसे कि आपको पता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं हेडिंग डाल देता हूँ। सबसे पहले क्या हेडिंग है हमारा, प्रैक्टिस सेट नंबर 34, ठीक है। तो let's write down practice set number 34, ठीक है। प्रैक्टिस सेट नंबर 34 हेडिंग डाल दिया मैंने, प्रैक्टिस सेट नंबर 34। अब पहला जो क्वेश्चन है, अगेन मेन क्वेश्चन तो वही बोला है, subtract the following algebraic expression. जो भी आपको दिया रहेगा सब Algebraic Expression है, तो इसको हम लोग को क्या करना है, ऐड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं क्वेश्चन लिख देता हूं, दैट इज क्वेश्चन इस तरह है, four x y minus nine z, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं सबसे पहला question four x y minus nine z, ये हमारा पहला है। इसको हम लोग को किससे करना है, सब्ट्रैक्ट। दूसरा वाला क्या दिया हुआ है, that is three x y minus sixteen z, ठीक है, three x y minus sixteen z, ठीक है। इसको हम लोग को इससे सॉल्व करना है। ओके, करना तो है हमें सब्ट्रैक्ट, क्योंकि मेन क्वेश्चन तो हमारा वही है, that is subtract the following algebraic expression. Okay, अब इसको मुझे सॉल्व करने के लिए तो मैं क्या कर सकता हूं, मेरे पास दो मेथड है जो मैंने अभी आपको सिखाया। एक है हमारा वर्टिकल अरेंजमेंट मेथड, दूसरा है आपका दैट इज हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट। तो आपको हॉरिजॉन्टल मेथड इस तरह करना पड़ेगा, वर्टिकल इस तरह करना पड़ेगा। तो जो आपको अच्छा लगता है फ्रेंड्स वो आप लोग कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर मेरी बात मानो तो यहाँ पे ज्यादा अच्छा होता है वर्टिकल करना, क्योंकि सीधा सीधा सिंपल से हो जाता है, करेक्ट है ना। जैसे हम लोग पहले भी करते आते थे वैसे ही करते थे। तो मैं क्या करता हूँ आप लोग के लिए, लेकिन आप लोग को अगर हॉरिजॉन्टल पसंद है तो आप हॉरिजॉन्टल कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी मार्क्स कम नहीं होगा। आप लोग को जितना मार्क्स स्कोर करना होगा आप उतना मार्क्स अच्छे से स्कोर कर पाओगे, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो लेट सपोज मैं वर्टिकल मेथड से कर रहा हूं, तो ये मेरा पहला Algebraic Expression है जिसका नाम है four x y minus nine z, इसको मैंने लिख दिया। अब उसी के नीचे आपको सेकंड वाला भी लिख देना है, that is three x y minus sixteen z, ठीक है। अब इसको मुझे सॉल्व करना है यानी सब्ट्रैक्ट करना है, तो यहाँ पे बड़ा वाला सब्ट्रैक्शन का साइन आएगा, तो ये साइन मतलब ये माइनस हो जाएगा। अब ये माइनस के से ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, करेक्ट। साइन चेंज होता है, ये आपको बस याद रखना है। ये छोटा सा स्टेप अगर भूल गए तो पूरा रॉन्ग हो सकता है। तो ये आपको याद रखना है कि साइन चेंज करना है आपको माइनस की वजह से। तो ये माइनस है और ये प्लस है, तो ये माइनस और ये प्लस मिलकर क्या होते हैं, माइनस होते हैं, यानी कि सिक्सटीन जो है नाइन से माइनस हो जाएगा, तो sixteen minus nine is seven z. Sign कौन सा आएगा यहाँ पे, बड़ा कौन है यहाँ पे, प्लस है, प्लस सिक्सटीन का है, मतलब यहाँ पे आपका साइन जो आएगा प्लस आएगा, तो sixteen minus nine z is seven z, ठीक है। नहीं जेड एस टू जैसा दिख रहा होगा लेकिन सेवन जेड है, ठीक है। अब नेक्स्ट आप देखोगे तो ये एक्स वाई है, four x y plus three x y, sorry minus x y, minus हो रहा है ना यहाँ पे, तो फोर एक्स वाई में से थ्री एक्स वाई चला गया तो कितना बचेगा, सिर्फ और सिर्फ एक्स वाई बचेगा, यानी कि वन एक्स वाई बचेगा। तो ये x y plus seven z is our answer, और कुछ नहीं करना इसमें, बहुत सिंपल है। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये चीज समझ में आ रहा है, कुछ भी नया नहीं है इसमें, बस आपको थोड़ा सा ये दिमाग लगाना है कि किस तरह से वो ऐड हो रहा है, किस तरह से सब्ट्रैक्ट हो रहा है। करेक्ट है? तो ये था हमारा पहला एग्जाम्पल जिसमें हमने देखा प्रैक्टिस सेट नंबर 34 का, कि जिसमें हमने चुपचाप बहुत ही दो लाइन का यानी कि दो टर्म का एग्जांपल दिया था, एंड विद इन आप बोल सकते हो ज्यादा से ज्यादा एक मिनट, अगर आपको लगता है आपका हैंडराइटिंग भी स्लो है, अगर एक मिनट भी लगा दोगे तो भी आपको दो मार्क्स इजीली अच्छे से मिल जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? अब एक और एग्जांपल आप लोग के कन्वीनियंस के लिए करा देता हूं, सो that आप रिमेनिंग एग्जांपल्स को आसानी से कर सको। ठीक है, तो इसको भी रफ कर लेते हैं एंड आपके लिए सेकंड एग्जाम्पल में फटाफट करा देता हूं। ओके, क्या है सेकंड एग्जाम्पल आपके टेक्स्ट बुक में आप देख सकते हो प्रैक्टिस सेट नंबर 34 में सेकंड एग्जाम्पल क्या दिया हुआ है, that is five x plus four y plus seven z. ठीक है, तो five x plus four y plus seven z, ठीक है ना, सेवन जेड है, सेवन जेड, ये आपका पहला एग्जाम्पल है, यानी कि पहला टर्म है। ठीक है, इसको किससे सब्ट्रैक्ट करना है, सेकंड है x plus two y plus three z. ठीक है ना, तो x plus two y plus three z, आप अपने टेक्स्ट बुक में भी क्वेश्चन देख सकते हो और यहाँ पे भी मैं लिख के दिखा रहा हूँ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब अगेन मैं क्या करता हूँ, इसको वर्टिकल अरेंजमेंट मेथड से ही सॉल्व करता हूँ, तो इसको और इसका एक, एक के नीचे एक लिख देता हूँ। तो क्या है हमारा पहला five x plus four y plus seven z, ये हमारा पहला टर्म है। इसको हम लोग को किससे सब्ट्रैक्ट करना है, माइनस करना है, किससे करना है, ये वाले टर्म से, यानी कि x plus two y plus three z, इसको हम लोग को इससे सब्ट्रैक्ट करना है। तो अगेन माइनस करना है ना, यहाँ पे माइनस करना है, इसके वजह से ये माइनस के वजह से ये प्लस बन जाएगा माइनस, ये भी प्लस बन जाएगा माइनस, करेक्ट है। आपको साइन चेंज करना है। अब यहाँ पे ये सेवन है और ये माइनस थ्री है, ठीक है ना, तो सेवन माइनस थ्री कितना होता है दोस्तों, फोर होता है। तो ये फोर जेड, बड़ा कौन था यहाँ पे, सेवन बड़ा था, इसके पास क्या साइन था, प्लस था, तो यहाँ पे भी प्लस आएगा। आपको पता ही है कि हम भी जब भी सब्ट्रैक्शन या फिर एडिशन करते हैं तो बड़े नंबर का सिंबल यानी कि जो साइन होता है वो यूज करते हैं। बड़ा नंबर सेवन है, इसके पास प्लस साइन था, दैट्स वाई मैंने प्लस लिया, क्योंकि चुपचाप सेवन माइनस थ्री कर रहे हैं हम लोग, करेक्ट है। अगला जो है ये प्लस फोर वाई है और ये माइनस टू वाई है, तो plus four y minus two y कितना होता है, four minus two is nothing but two y हो गया, बड़ा अगेन फोर है तो यहाँ पे भी प्लस आएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये समझ में आ रहा है। तो ये काम हो गया। अब ये फाइव एक्स पॉजिटिव है और ये माइनस एक्स है, तो फाइव एक्स माइनस एक्स कितना हो जाएगा दोस्तों, फोर एक्स हो जाएगा। तो हमारा आंसर आ गया दोस्तों, आप देख सकते हो, जो कि है यहाँ पे four x plus two y plus four z, यही हमारा आंसर है। इसमें आप लोग को अगर कॉमन निकालना है तो आप टू को कॉमन निकाल सकते हो, नहीं निकाला तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। यही था हमारा फाइनल आंसर दोस्तों। एंड उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो रिमेनिंग एग्जाम्पल्स है ये भी आप कर लोगे एंड ये एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसा कि मैंने बोला कि आज आपको मैं कुछ एक से दो एग्जांपल कराऊंगा, तो मैंने प्रैक्टिस सेट नंबर 34 का अगर बात करें तो पहला और ये रहा हमारा सेकंड एग्जांपल, ये मैंने आपको करा दिया है। और remaining example third fourth and fifth ये मैं आप लोग के लिए होमवर्क दे रहा हूं, क्योंकि बहुत ईजी है, जैसा कि आप देख पा रहे हो एक स्टेप लगता है खाली उसको आंसर निकालने में, तो इतना ईजी है। एडिशन जिस तरह से आपने किया वैसे ही सेम यहाँ पे सब्ट्रैक्शन भी करना है। उम्मीद करता हूँ और आप लोग के ऊपर मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग ये चीज आसानी से कर पाओगे दोस्तों, और मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप लोग वो चीज प्रैक्टिस कर रहे हो कि नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का जो हमारा टॉपिक था जिसमें हमने सीखा कि सब्ट्रैक्शन क्या होता है, किस तरह से सब्ट्रैक्शन किया जाता है एंड किस तरह से हमने प्रैक्टिस सेट नंबर 34 के दो एग्जांपल सॉल्व किए, ये आपको 100% समझ में आ गया होगा। एंड जरूर से जो मैंने होमवर्क दिए हैं बचे हुए रिमेनिंग एग्जांपल्स ये आप लोग कर लेना, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो यहीं पे स्टॉप करता हूं। आने वाले वीडियो में जल्द से जल्द आपके लिए अगला टॉपिक जो रहेगा वो लेकर आ जाऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो कैसा लगा है हमारा आज का Lecture video दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो दोस्तों, क्योंकि आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है। जैसे कि आप लोग इतना प्यार दिखाते आ रहे हो हम लोग को अभी से, तो आप लोग की और सपोर्ट की जरूरत है दोस्तों कि, कि इस तरह से हम लोग अगर शेयर करते रहेंगे सो दैट जो हमारे गाँव गाँव के जो स्टूडेंट्स हैं जिनको ये वीडियो नहीं मिल पा रहे और जो लोग अफोर्ड भी नहीं कर पा रहे ट्यूशन फीस को और आज के दिन में लॉकडाउन में घर पे बैठे हैं और पढ़ नहीं पा रहे, तो उनको ये वीडियो पहुंचाए। जो गरीब बच्चे हैं उनको ये वीडियो पहुंचाओ। आप लोग शेयर करोगे, एक शेयर का वर्थ आपको पता है दोस्तों कि कितना इंपॉर्टेंट होता है शेयर करना। कुछ भी अच्छी चीज को शेयर करोगे तो ये आप लोग को ब्लेसिंग्स मिलता है दोस्तों, और आप लोग की ब्लेसिंग्स की वजह से मुझे भी ब्लेसिंग्स मिलेगा एंड बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग वीडियो को लाइक करोगे, शेयर करोगे एंड अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.